Good evening everyone, welcome to Civil Services Study practice set number 838 पर आ जाइए। UPPCS के लिए प्रैक्टिस करेंगे इसमें हम करंट अफेयर्स के प्रश्नों पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। 24 अक्टूबर को एग्ज़ाम है UPPCS का, हर दिन प्रैक्टिस करते रहिएगा। तो क्वेश्चन नंबर वन है, पंद्रहवें वित्त आयोग ने अपनी प्रमुख सिफारिश में कर राजस्व में राज्य की हिस्सेदारी कितने प्रतिशत करने की अनुशंसा की? पंद्रहवें वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन हैं? एन के सिंह। कौन है? एन के सिंह। कितने प्रतिशत करने की? इकतालीस प्रतिशत करने की। तो पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन हुआ था कब? बाईस नवंबर 2017 को एन के सिंह की अध्यक्षता में। इसकी कई सिफारिशों को केंद्र सरकार द्वारा स्वीकृति प्रदान की गई और वित्त आयोग द्वारा केंद्र से राज्य के साथ साझा किए जाने वाले कर राजस्व में राज्यों की हिस्सेदारी इकतालीस प्रतिशत करने की सिफारिश की थी, जिसको केंद्र सरकार द्वारा स्वीकार कर लिया गया। नंबर टू पर आ जाइए, निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे। दो स्टेटमेंट के साथ बताइए कौन सा करेक्ट है इसमें। पहला स्टेटमेंट है, प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा पाइपलाइन परियोजना लगभग 2540 किलोमीटर लंबी है और इस परियोजना के अंतर्गत पूर्वी भारत के सात शहर वाराणसी, रांची, कटक, पटना, जमशेदपुर, भुवनेश्वर और कलकत्ता में गैस पाइपलाइन जो है वो पहुंचाई जाएगी। अगर इनमें कोई एक भी शहर नहीं होगा तो एलिमिनेट हो जाएगा वो। उत्तर प्रदेश का वाराणसी, झारखंड का रांची, ठीक है, उड़ीसा का कटक, बिहार की राजधानी पटना, कलकत्ता, भुवनेश्वर, जमशेदपुर, सही है सारे के सारे। तो दोनों के दोनों करेक्ट हैं, ये वाला स्टेटमेंट सी है इसका आंसर। तो प्रधानमंत्री ऊर्जा गंगा पाइपलाइन परियोजना लगभग 2540 किलोमीटर लंबी है। इस परियोजना के अंतर्गत पूर्वी भारत के सात शहरों वाराणसी, रांची, कटक, पटना, जमशेदपुर, भुवनेश्वर एवं कलकत्ता में गैस पाइपलाइन जो है वो पहुंचाई जाएगी। नंबर थ्री पर आ जाइए, भारत में वर्ष 2020 से 21 में किए गए डिजिटल ट्रांजैक्शन में किस प्लेटफॉर्म की हिस्सेदारी सर्वाधिक रही? बताइए, यूपीआई का कौन सा है वो इनमें से, और इसके चलते विश्व नंबर वन पर रहा, ठीक है, ऑनलाइन ट्रांजैक्शन में। दूसरे पर चीन रहा और यह है सबसे ज़्यादा फ़ोन पे, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। तो भारत ने वर्ष 2020-21 में डिजिटल ट्रांजैक्शन के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और 25.5 बिलियन ट्रांजैक्शन किए। इसके पश्चात चीन का नंबर आता है, यानी दूसरे स्थान पर। चीन ने कितने किए? 15.7 बिलियन ट्रांजैक्शन। और भारत में सर्वाधिक डिजिटल ट्रांजैक्शन फ़ोन पे के द्वारा किए गए।
क्वेश्चन नंबर फोर पर आ जाइए। भारत का प्रत्यक्ष प्रत्यक्ष विदेशी निवेश यानी एफडीआई वर्ष दो हज़ार बीस इक्कीस में बयासी बिलियन डॉलर के स्तर पर पहुँच गया। भारत में शीर्ष एफडीआई गंतव्य वाला राज्य कौन सा आपको बताना है? यह है गुजरात। गुजरात। तो भारत में एफडीआई प्रवाह वित्त वर्ष 2021 में लगभग बयासी बिलियन डॉलर के स्तर पर पहुँच गया। आपको याद हो कि गुजरात जो है शीर्ष एफडीआई गंतव्य के रूप में उभरा, जो कुल प्रवाह का सैंतीस प्रतिशत है। महाराष्ट्र इसमें दूसरे स्थान पर है और तीसरे स्थान पर है कर्नाटक। क्वेश्चन नंबर फाइव पर आ जाइए। गिग वर्कर क्या होते हैं? क्या होते हैं गिग वर्कर? गिग वर्कर यानी कुछ समय हेतु नियुक्त किए जाने वाले कर्मचारी। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो गिग वर्कर जो होते हैं वो कुछ समय के लिए जो है नियुक्त किए जाने वाले कर्मचारियों को कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आ जाइए। वर्ष दो हज़ार इक्कीस बाईस में एकीकृत बागवानी मिशन हेतु केंद्रीय कृषि एवं किसान मंत्रालय द्वारा कितने रुपए आवंटित किए गए? सीधी सीधी धनराशि वाले प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। दो हज़ार दो सौ पचास करोड़ रुपए। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए है इसका आंसर। तो देखिए, मई 2021 में केंद्रीय कृषि एवं किसान मंत्रालय के द्वारा वर्ष 2021-22 में बागवानी क्षेत्र हेतु 2250 करोड़ रुपए आवंटित किए गए। यह आवंटन केंद्र सरकार द्वारा एकीकृत बागवानी विकास कार्यक्रम के अंतर्गत किया गया। नंबर सेवन पर आ जाइए। भारत ऊर्जा परिदृश्य 2021 के संदर्भ में असत्य कथन का चयन करना है आपको। देखिए, भारत अगले दो दशकों में ऊर्जा मांग में 25 प्रतिशत की सबसे बड़ी वृद्धि करेगा तथा वर्ष 2030 तक यूरोपीय संघ को पीछे छोड़कर दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा उपभोक्ता बन जाएगा। वर्ष 2040 तक भारत की ऊर्जा खपत दोगुनी होने की संभावना है। और तीसरा स्टेटमेंट है, तेल की बढ़ती मांग के मद्देनज़र वर्ष 2030 तक भारत का तेल आयात वित्त दोगुना होकर एक सौ इक्यासी बिलियन डॉलर हो सकता है। और चौथा है, भारत की तेल मांग वर्ष 2040 तक 15 बिलियन बैरल प्रतिदिन के स्तर पर पहुँच जाएगी। तीन करेक्ट हैं, इसमें से एक पक्का इनकरेक्ट है, पहला करेक्ट है, दूसरा करेक्ट है, तीसरा करेक्ट है, चौथा वाला गलत है। पंद्रह बिलियन तो दोगुनी हो गई ना, इसकी आधी है कम से कम। कितनी है? आठ दशमलव सात मिलियन बैरल है प्रतिदिन। तो भारत ऊर्जा परिदृश्य 2021 के अनुसार 2040 तक भारत की तेल मांग वर्ष 2019 के स्तर जो था पाँच मिलियन बैरल प्रतिदिन से बढ़कर 2040 तक आठ मिलियन बैरल प्रतिदिन होने की संभावना है।
क्वेश्चन नंबर एट पर आ जाइए। ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 के अनुसार 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में शीर्ष स्थान पर कौन सा शहर रहा भारत का? दिल्ली नहीं है, अहमदाबाद, पुणे, इनसे कहीं आगे है बंगलुरु। ठीक है, डी है इसका आंसर। तो नीति आयोग द्वारा जारी किए गए ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020, ये भी याद रखिए कौन जारी करता है, ठीक है। इसके अनुसार जो है 10 लाख से ज़्यादा आबादी वाले शहरों में प्रथम स्थान प्राप्त किया है कर्नाटक के बेंगलोर ने। उसके बाद पुणे दूसरे स्थान पर है, अहमदाबाद तीसरे पर, चौथे पर चेन्नई और पाँचवें पर है सूरत। अगर वहीं दस हज़ार से कम आबादी वाले शहरों में देखें हम तो वो है शिमला, हिमाचल प्रदेश की राजधानी। दूसरे स्थान पर भुवनेश्वर, तीसरे पर सिलवासा, चौथे पर काकीनाडा और पाँचवें पर है सलेम। तो दो चीज़ें याद रखिए, दस लाख से अधिक आबादी वाला ईज ऑफ लिविंग इंडेक्स 2020 में टॉप पर बेंगलुरु और दस हज़ार सॉरी दस लाख से अधिक बेंगलोर, दस लाख से कम शिमला। नीति आयोग जारी करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन पर आ जाइए। नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 के अनुसार 10 लाख से अधिक आबादी वाला नगर पालिका श्रेणी में कौन सा शहर प्रथम स्थान पर रहा? ये प्रश्नों में अंतर रखिएगा कि कौन क्या पूछ रहा है। नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 है ये, 10 लाख से अधिक आबादी वाला नगर पालिका इंदौर का, ठीक है, मध्य प्रदेश का इंदौर। तो केंद्रीय आवासन एवं शहरी कार्य राज्य मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने 4 मार्च 2021 को नगर पालिका कार्य प्रदर्शन सूचकांक 2020 जारी किया। इस सूचकांक के अनुसार 10 लाख से अधिक आबादी वाली नगर पालिका श्रेणी में इंदौर नगर पालिका शीर्ष स्थान पर रही। नंबर 10 पर आ जाइए। हाल ही में नरेंद्र मोदी ने कोलकाता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर रखा है क्या? कलकत्ता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर क्या रखा? Shyama Prasad Mukherjee, option number A. तो हाल ही में भारत सरकार ने कलकत्ता पोर्ट ट्रस्ट का नाम बदलकर कर दिया है Shyama Prasad Mukherjee port trust. Question number ग्यारह पर आ जाइए। भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क स्थापित किया जाएगा गुजरात में, लेकिन गुजरात में कहाँ? गुजरात में कहाँ? गुजरात में कच्छ के रण में। तो भारत का सबसे बड़ा सौर पार्क कच्छ के रण में स्थापित किया जाएगा। तो क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर आ जाइए। इनमें से अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली पहली महिला हैं कौन, बताइए कौन है? Priyanka Mohite, option number A. तो पश्चिमी महाराष्ट्र के सतारा की प्रियंका मोहिते अन्नपूर्णा पर्वत पर चढ़ने वाली पहली महिला हैं। इससे पहले उन्होंने वर्ष 2013 में 21 वर्ष की आयु में माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई की थी।
क्वेश्चन नंबर तेरह पर आ जाइए। भारत सरकार के डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर प्रोजेक्ट के तहत भारतीय डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर कॉरपोरेशन द्वारा उत्तर प्रदेश के किस जिले में विश्व का दूसरा सबसे बड़ा मालवाहक रेल परिचालन नियंत्रण केंद्र का संचालन जो है वो शुरू किया गया? कहाँ पर? वाराणसी नहीं है, लखनऊ नहीं है, प्रयागराज। तो भारत सरकार के डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर प्रोजेक्ट के तहत भारतीय डेडिकेटेड फ्रेट कॉरिडोर कॉरपोरेशन द्वारा उत्तर प्रदेश के प्रयागराज जिले में विश्व का सबसे दूसरा सबसे बड़ा मालवाहक रेल परिचालन नियंत्रण केंद्र का संचालन जो है वो शुरू किया गया। प्रयागराज का नाम याद रखिएगा। नंबर फोर्टीन पर आ जाइए। हाल ही में यूनेस्को ने किस मंदिर को उनतालीसवें विश्व विरासत स्थल के रूप में शामिल किया है? देखिए, चालीसवीं धरोहर है धोलावीरा, सबको पता होगी। उनतालीसवीं उससे पहले ही है और यह है रामप्पा मंदिर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी है इसका आंसर। काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर या उसका नाम याद रखिए रामप्पा मंदिर, कुछ भी पूछा जा सकता है किसी का भी। ठीक है, मतलब या तो रामप्पा लिखा आएगा या रुद्रेश्वर, और ये एक शिव मंदिर है। पूछने का तरीका कुछ भी हो सकता है एग्जामिनर का। तो काकतीय रुद्रेश्वर मंदिर या रामप्पा मंदिर तेलंगाना को भारत के उनतालीसवें विश्व विरासत स्थल के रूप में यूनेस्को में शामिल किया गया। यह मुख्यतः शिव मंदिर है जिसका निर्माण जो है काकतीय वंश के रुद्रदेव और रेचल रुद्र के शासनकाल के अंतर्गत हुआ। भारत के धौलावीरा को यूनेस्को के भारत के चालीसवें विश्व विरासत सूची के रूप में वर्गीकृत किया गया है, याद रखिएगा। और धौलावीरा जो है गुजरात में स्थित एक प्रमुख हड़प्पा क्षेत्र है और भारत की तरफ से वो पहली हड़प्पाई धरोहर जो यूनेस्को की सूची में शामिल हुई है। नंबर पंद्रह पर आ जाइए। निम्नलिखित कथनों पर विचार करेंगे, दो स्टेटमेंट के साथ बताइए इनमें से कौन सा करेक्ट होगा। पहला स्टेटमेंट है, जनवरी 2015 में पर्यटन मंत्रालय द्वारा स्वदेश दर्शन योजना का शुभारंभ किया गया और इस योजना का मुख्य उद्देश्य है पर्यटन क्षमता बढ़ाने के लिए पर्यटन क्षमता बढ़ाने के लिए सुनियोजित और प्राथमिक ढंग से परिपथ का विकास करना। बिल्कुल ये करेक्ट है दोनों के दोनों स्टेटमेंट, ठीक है, और सी है इसका आंसर। तो जनवरी 2015 में पर्यटन मंत्रालय के द्वारा स्वदेश दर्शन योजना का शुभारंभ किया गया। इस योजना का मुख्य उद्देश्य है पर्यटन क्षमता बढ़ाने के लिए सुनियोजित और प्राथमिक ढंग से परिपथ का विकास करना और इस योजना के तहत अब तक पंद्रह परिपथों को चिन्हित किया जा चुका है। तो पंद्रह प्रश्न थे करंट से रिलेटेड, इनकी प्रैक्टिस करते रहिएगा। जो भी टेस्ट अपलोड होता है कम से कम एक बार ज़रूर लगाएं उसको। धन्यवाद।